सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी kundli लेकर के आया हूं इनका नाम है राजीव मित्तल। ये है kundli सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल की। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। सबसे पहले आपको बताऊं, इनका जन्म हुआ उत्तरायण और जन्म हुआ है ज्येष्ठ माह में। इस वजह से व्यक्ति अपने क्रोध पे नियंत्रण रखने वाला होता है। ग्रीष्म ऋतु में जन्मे होने से अपने जन्म स्थान से दूर जाकर के अगर व्यक्ति धन कमाने की कोशिश करे तो धन अधिक बचा पाता है। शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि के चंद्रमा होते हैं शुभग्रह। इस वजह से धन की समस्या जीवन में कभी भी चंद्रमा नहीं होने देते। और वैसे भी ये कर्क लग्न की kundli है, जहां लग्न में ही उच्च के गुरु व्यक्ति को धार्मिक, सामाजिक, यशस्वी और हमेशा ही सत्य का साथ देने वाला बना देते हैं। मंगल स्वग्रही, बढ़िया अपनी राशि में दिग्बली, शुक्र अपनी राशि के, बुध अपनी राशि के, चंद्रमा के साथ केतु का ग्रहण व्यक्ति को मानसिक रूप से तोड़ने का काम करेगा। लेकिन चंद्रमा चूंकि शुभ ग्रह बने हैं, इस वजह से यहां पे ऐसी कोई समस्या होगी नहीं, पर स्वास्थ्य में चिंता बनी रहती है। शनि के साथ द्वितीय भाव में राहु का बनना कुटुंबजनों से नुकसान और कई बार वाणी अजीब सी होती है या कई बार वो प्रभावी नहीं होती है। यहाँ पे कई बार वाणी में लालच भी दिखने को मिल जाता है। यहाँ पे लग्न में ही उच्च के गुरु व्यक्ति को हर तरीके से भरने का काम करेंगे और यहाँ वो लग्न पांच डिग्री का बना है, सूर्य उनतीस डिग्री और शुक्र दस डिग्री के बैठे हैं। चलित kundli में भी आएंगे, पर उसके पहले बात बता दूं तो इनकी kundli में जो स्थिति मैं देख रहा हूं उसके आधार पे जो ग्रह हैं वहां पे सूर्य और बुध एकादशवें भाव में बैठे हैं, मतलब बारहवें भाव का परिणाम कर बैठे। सूर्य एकादशवें में है, पर ये परिणाम कर रहे हैं वृषभ राशि के बारहवें भाव का, और बुध परिणाम कर रहे हैं मिथुन राशि के बारहवें भाव का। इस वजह से कई बार व्यक्ति की वाणी का प्रभाव कमजोर होता है। इसके अतिरिक्त अगर आप देखें तो चंद्रमा और केतु जो यहाँ अष्टम भाव में बैठे हैं, उसमें चलित चक्र में ये केतु नवम भाव में जाकर के व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा धार्मिक और प्रणेता बना रहे हैं। नवमांश kundli में जो स्थिति बनी है उसमें यहां जो स्थिति बन रही है, यहां पे सिंह राशि के शनि, सूर्य के साथ राहु का बैठना, कई बार दाम्पत्य में कमजोरी और मतभेद से युक्त, और यहां चंद्रमा व्यक्ति की पत्नी रिस्पॉन्सिबल और विश्वासी आती है। पर यहां गुरु वृश्चिक के बैठे हैं जो कई बार दाम्पत्य को पेट से रोग देते हैं या पत्नी को पेट का रोगी बनाते हैं। यहां बुध के साथ केतु, जहां दिमाग लगाना चाहिए वहां व्यक्ति दिमाग नहीं लगाता और कई बार तार्किकता बड़ी ज्यादा हो जाती है। दशमांशा kundli में गुरु, मंगल, सूर्य और शुक्र का एक साथ केंद्र में बैठना ये कई तरीके से व्यक्ति के करियर को उच्चतम स्तर तक ले जाने वाला बना देगा। एक बात और बताता हूं, इनकी kundli का चंद्रमा शुभग्रह बना हुआ है, इस वजह से इनको कई तरीके से लाभ देने वाला बनेगा, जिसमें व्यक्ति का रिसर्च, ज्योतिषीय ज्ञान और तह तक जाकर के किसी भी विषय को समझने की कोशिश करना, धर्मज्ञ होना, सांभ्रांत तो नहीं कहूंगा पर निश्चित रूप से श्रेष्ठ व्यक्ति होता है।
दशम स्थान बहुत अच्छा, इस वजह से व्यक्ति का करियर हमेशा ही वेल एस्टैब्लिश रहेगा। लग्न पे गुरु और मंगल का प्रभाव रहेगा, इस वजह से व्यक्ति की शक्ति बड़ी ही मजबूत और अच्छी होती है। एकादशवें भाव में सूर्य और शुक्र का बैठना व्यक्ति के संपूर्ण मनोवांछित परिणामों को देने वाला और उदार मना, उदार हृदय का होता है। तीसरा भाव स्वग्रही, सातवां भाव मित्र की राशि में नहीं है, शत्रुता है, हालांकि बैठे हैं तीन घर नजदीक हैं सूर्य, इस वजह से इसे अच्छा कहेंगे, पर सूर्य पे और शुक्र पे शनि की दृष्टि जारी है, इस कारण से व्यक्ति का मत परेशान होता रहता है। चंद्रमा और केतु का अष्टम भाव में जाना व्यक्ति को शीत जनित बीमारियां और माथे का दर्द और बेवजह की चिंताओं से युक्त व्यक्ति का जीवन रहता है। इस kundli का दशमांश बहुत अच्छा बना है, मतलब व्यक्ति का करियर यहां भी दशम स्थान में ठीक बन रहा था, यहां भी दशमांशा kundli में उच्च के मंगल लग्नेश होकर के सप्तम भाव के अधिपति लग्न में मंगल की दृष्टि लग्न पे, गुरु उच्च के, सूर्य नीच के हैं, जिनका नीच भंग तो नहीं हुआ है, पर वस्तुतः यहाँ शनि का प्रभाव जो स्थिति में जा रहा है उसके आधार पर इसे अच्छा कहेंगे। व्यापारिक क्षेत्र थोड़ी बहुत परेशानी से और कई बार आत्मविश्वास कमजोर करने वाला, बेवजह की बातों से अपना परेशान, अपना दिमाग रखने वाला होता है। शनि और राहु, जहां राहु 18 डिग्री के और शनि 14 डिग्री के हैं और शनि वहां पे मजबूत होंगे। हालांकि एक बात बता दूं तो सप्तम भाव के अधिपति का द्वितीय में जाना, मैंने ये बात बहुत पहले भी कही है, व्यक्ति को अपना काम करना चाहिए। इसके अतिरिक्त अगर आप देखें तो गुरु यहां बैठ करके बहुत अच्छी स्थिति में है, शुक्र का यहां बैठना थोड़ा बहुत अच्छा होगा। यहां मंगल संतान उत्पत्ति और हालांकि इसका सुख बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि गुरु और मंगल का परिवर्तन है। यहां लग्न में शनि का बैठना सप्तमेश होकर के व्यक्ति के दाम्पत्य को थोड़े बहुत कठोरता से बिताने वाला होता है और ये चंद्रमा की स्थिति बहुत अच्छी बनेगी जो जातक को कम्युनिकेटिव और सुंदर पत्नी का मालकिन बनाता है या मालिक बनाता है। ये इनकी स्थिति। अब आप ये बात करते हैं सूर्य। सूर्य बारहवें भाव का फल कर रहे हैं, इस वजह से व्यक्ति की बुद्धिमत्ता और उसकी वाणी और उसके कई बार जो विलक्षणता होती है उसको कमजोरीपन देखने को मिलती है। चंद्रमा का प्रभाव आपकी kundli में कमजोर हो रहा है, ढलान पे नहीं है, मतलब वो अवस्थागत एक डिग्री का है, धनिष्ठा नक्षत्र में बैठे हैं और मंगल जन्म kundli में दिग्बली होकर के बैठे हैं, गुरु से केंद्र में, लग्न से केंद्र में, मंगल से चार घर आगे गुरु, ये व्यक्ति को श्रेष्ठ और बढ़िया बनाते हैं। चंद्रमा जन्म kundli में जिस नक्षत्र में बैठे हैं उस नक्षत्र का अधिपति आपके करियर को सपोर्ट करने वाला और उसके साथ साथ मंगल जन्म kundli में जिस स्थिति में बैठे हैं उसके आधार पर शनि शत्रुग्रही हो रहे हैं, इस वजह से कई बार व्यक्ति को स्वास्थ्य जनित समस्या और हेड मेंटल हेडेक मिलती रहती है। मंगल के बाद अगर बुध की बात करेंगे तो बुध आपको कई बार जहां दिमाग लगाना चाहिए वहां नहीं लगाते और जहां नहीं लगाना चाहिए वहां दिमाग जाता रहता है। बातें जो दिमाग में बैठ जाती हैं वो उतरने का नाम नहीं लेती और कई बार व्यक्ति समाज में अच्छा काम करते हुए भी कई बार उस तरीके का रिकग्निशन नहीं मिल पाता है या बेवजह का धन भी व्यय होता रहता है। हालांकि यहाँ पे व्यक्ति कभी भी ऋण से युक्त नहीं रहेगा, उसका जीवन ऋण मुक्त रहेगा। गुरु का प्रभाव जन्म kundli में बहुत अच्छा बैठा हुआ है और वो गुरु आपको आप धार्मिकता हमेशा ही दे रहे हैं। गुरुजनों का लाभ, satsang का लाभ, नाम जप का लाभ, ग्रंथों का अध्ययन, चीजों को समझने की कला, अपने सत्य और असत्य के बीच के भेद को समझने की बात, संतान से युक्त होना, ये सारी चीजें बहुत अच्छी होती हैं। पंचम भाव के अधिपति बहुत अच्छे हैं, इस वजह से संतति नाम कमाने वाली होती है। गुरु के बाद शुक्र आपकी kundli में आपको इमोशनल और पत्नी का सुख दे रहे हैं और शनि आपकी kundli में जिस स्थिति में बैठे हैं उसके आधार पर आपको dhanvan बना रहे हैं, पर अपने व्यापार से। राहु और केतु आपकी kundli में आप थोड़े कमजोर होंगे। हालांकि कर्क लग्न की kundli के लिए धन भाव में राहु का बैठना कमजोर तो रहेगा, क्योंकि वहां पे वो सप्तमेश के साथ बैठे हैं, तो कई बार पत्नी को बीमार भी बना देता है। ये आपकी kundli. इस kundli के लिए अंक हमेशा से पांच बहुत अच्छा रहेगा, दिन सोमवार का बहुत अच्छा रहेगा, दिशा वायव्य बहुत अच्छी रहेगी, मतलब पश्चिम और उत्तर की दिशा। इसके अतिरिक्त आपकी kundli में विदेश योग बहुत अच्छा लगा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम बहुत अच्छा लगा है, लाल चीजों का कारोबार भी आपकी kundli में बढ़िया रहेगा, जमीन की खरीद बिक्री और इमारती लकड़ियों का काम बहुत अच्छा रहेगा, रबड़ का काम बहुत अच्छा रहेगा, आ, बिल्डिंग मटेरियल का काम भी बहुत अच्छा रहेगा, कृषि क्षेत्र से संबंधित जुड़े काम भी बहुत अच्छे रहेंगे, कीटनाशक से संबंधित क्षेत्रों में भी व्यक्ति का धन जाता रहे और आता रहे। यह आपकी kundli. इसमें अगर आप देखें तो नवांश kundli बहुत अच्छी बनी है, पर इसको और भी अच्छा बनाया जा सकता था, जैसे सूर्य और राहु अगर यहां नहीं बैठे होते तो। और गुरु अगर केंद्र में बैठे हैं तो दाम्पत्य कभी भी कमजोर नहीं है, पर वस्तुतः बुध नीच के अष्टम भाव में, इस वजह से पत्नी को कई बार पेट से संबंधित समस्या और वात पित्त कफ आदि की दिक्कतें होती रहती हैं। इस kundli में कुछ भी अगर अच्छा करना होगा तो गुरु की दशा में और शुक्र की दशा में और इसके साथ मंगल की दशा में किया जाता है। कर्क लग्न की kundli के लिए मंगल सर्वाधिक योग कारक ग्रह होते हैं। दिग्बली होकर के बैठे हैं, मजबूत अच्छे में बैठे हैं, पर ढलान पे हैं, अट्ठाईस डिग्री के हैं। इस वजह से कभी-कभी व्यक्ति के निर्णय गलत और कई बार वो जो पति पत्नी के बीच का मतभेद होता है या कई बार व्यक्ति का जो निर्णय होता है वो थोड़ा कमजोर सा होता है। ये आपकी kundli में अगर अब मैं बात करूं तो तीन मैंने बताया, सोमवार, अंक पांच और दिशा वायव्य कोण। इसके अतिरिक्त आपकी kundli में कमजोर दशा रहेगी, बुध में शनि, शनि में गुरु, गुरु में बुध, बुध में शनि, बुध में राहु, बुध में चंद्रमा, चंद्रमा में केतु, चंद्रमा में बुध, ये दशाएं कमजोर रहेंगी। इनकी kundli में जो ग्रह बल के आधार पर बैठे हैं उसमें मंगल कमजोर हो रहे हैं, उनको बल देने के लिए दीपक दान किया करिए, शिव जी को साष्टांग प्रणाम करिए, शिव जी को दही और घी अर्पित करिए। इसके साथ साथ हनुमान चालीसा का तीन बार पाठ और लाजवर्त धारण करना चाहिए। इसके अतिरिक्त आपकी kundli में आप उच्च के गुरु को लेकर के बैठे हैं, अगर आप चाहें तो पुखराज भी धारण कर सकते हैं। नवांश kundli में भी गुरु की स्थिति कोई कमजोर नहीं है, इस वजह से गुरु आपकी kundli में हर सदैव अच्छे रहेंगे। इस kundli के लिए मंगल के बाद बुध और गुरु बहुत अच्छे बैठे हैं। शुक्र आपकी kundli में वृद्ध होकर के बैठे हैं। सप्तशती, दुर्गा सप्तशती का पाठ दुर्गा पूजा में अवश्य कराएं और सप्तश्लोकी दुर्गा का पाठ प्रत्येक दिन किया करें। अष्टमी और चतुर्दशी को भगवान शिव को दूध से स्नान कराएं। बस इतनी सी बात है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।